आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NIFTY BANK NIFTY के बारे में। कल हमने एनालिसिस की थी कि seventeen three hundred bank Nifty on Nifty on cards है, bank Nifty thirty five five hundred. Nifty तो ऑलमोस्ट सेवनटीन थ्री हंड्रेड तक गया, मॉर्निंग में एक अच्छा मोमेंटम मिला, लेकिन फिर वही साइडवेज कंसोलिडेशन जैसा मेरा व्यू था परसों भी, ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है निफ्टी ऑलरेडी। अगर आप देखोगे नीचे से करीब करीब हज़ार पॉइंट से ज़्यादा का निफ्टी के अंदर रैली आ गया, करीब करीब हज़ार पॉइंट का रैली आ गया है नीचे से सोलह चार सौ से लेके सत्रह तीन सौ के आसपास आ गया। तो नौ सौ पॉइंट एक हफ्ते के अंदर, लास्ट मंडे सोलह चार सौ था और ये मंडे ट्यूसडे आप देख रहे हो सत्रह तीन सौ के आसपास आ खड़ा है। तो थोड़ा सा ओवरबॉट हो चुका था, शॉर्ट टर्म में ओवरबॉट है, लॉन्ग टर्म में अभी भी ओवरसोल्ड है, लेकिन शॉर्ट टर्म में अभी भी ओवरबॉट है थोड़ा सा। इसके लिए आपको एक कंसोलिडेशन वाला फेज देखने को मिल रहा है। कल क्या हो सकता है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। आप अगर हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन नहीं हुए हो ग्रुप के अंदर तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। दो दिन से आपने देखा होगा एक भी एक भी पोस्ट मैंने नहीं किया है दो दिन के अंदर, क्योंकि अगर मुझे सामने से ऐसा लगेगा, काफ़ी लोगों का मैसेज आया सर आपने एक भी ट्रेड शेयर नहीं किया, एक भी पोस्ट शेयर नहीं किया, लेकिन अगर सामने से मुझे ऐसा लगेगा कि हाँ ट्रेड शेयर करना चाहिए, पोस्ट शेयर करना चाहिए, अभी ज़रूरत है, अभी एक अच्छा मूव आ सकता है, मैं डेफिनेटली शेयर करूँगा। लेकिन जब तक कोई ट्रेड सेटअप मुझे नहीं दिख रहा, जब तक मुझे मोमेंटम नहीं दिख रहा मार्केट के अंदर, ज़बरदस्ती का देखिए अगर मैं ट्रेड सेटअप शेयर करता हूँ तो पूरे टाइम सिर्फ और सिर्फ कंसोलिडेट किया। अगर जो ऑप्शन राइटर है वो तो अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा, लेकिन जो बायर्स है मोस्टली जितने भी लोग होते हैं वो बायर्स होते हैं, सेलर्स काफ़ी कम लोग होते हैं क्योंकि लोगों के पास कैपिटल नहीं होता है। तो अगर आपको बाइंग करके कमाना है तो आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। कई बार ऐसे दिन आएंगे, दो दो तीन तीन दिन आएंगे, और आने वाले टाइम में तो बहुत आएंगे कि आपको काफ़ी ऐसे दिन मिलेंगे, हफ्ते में दो दो तीन तीन दिन, पूरे हफ्ते में एक एक दो दो ट्रेड मिलेंगे आपको। आपको वही कैप्च करना है अगर आप एक ऑप्शन बायर हो। अगर आप कम कैपिटल पे ट्रेड करते हो, आप बाइंग के साथ ही अगर आप कमाना जानते हो और कमाना चाहते हो, तो आपको काफ़ी दिन एक भी ट्रांजैक्शन आपके अकाउंट में नहीं करना होगा। अगर आपने एक कर दिया लॉस होगा, अग्रेशन में और एक करोगे, ऐसे करते चले जाओगे और तीन चार दिन तक लगातार लॉस लोगे, क्योंकि वो लॉस मेकिंग मार्केट है, क्योंकि तब वो मार्केट मोमेंटम दे नहीं रहा है तो आप लॉस ही करोगे एट the end. तो कई बार आपको पेशेंट रखना पड़ेगा और एक भी ट्रेड नहीं लेना भी एक ट्रेड ही होता है। इसी बात पर अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। नीचे आपको लाइक और सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, फ्री है, उसे क्लिक कर सकते हैं। डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा तो डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कल की अगर हम बात करें तो देखिए शॉर्ट टर्म में अगर हम बात करें तो आप इसे एक ट्रायंगल को, या ट्रायंगल तो नहीं कहेंगे, इस एक बॉक्स को आप ड्रॉ करके रखिए। लेवल ध्यान रखिएगा सेवनटीन थाउजेंड टू फिफ्टी और नीचे की बाजू सेवनटीन थाउजेंड वन फिफ्टी। ये हंड्रेड पॉइंट का रेंज आपका अभी भी नो ट्रेडिंग जोन होगा। एक आध टाइम आप ऐसे कर सकते हो कि अगर आप लोअर एंड आओ तो आप बाइंग अटेम्प्ट कर सकते हो, हायर एंड पे आओ तो आप सेलिंग अटेम्प्ट कर सकते हो। उसमें से भी एक बार तो स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस बने ही रहेंगे, ऐसा नहीं कि स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा। तो लोअर एंड पे आप बाई कीजिए, हायर एंड पे आप सेल कीजिए। कल अगर बाइंग बनती है, कल एक अच्छा और बड़ा मूव आ सकता है। जी हाँ, जैसे आपने थंबनेल में देखा, कल आपको एक अच्छा और बड़ा मूव देखने को मिल सकता है।
मार्केट ने दो दिन कंसोलिडेट किया है, प्रीमियम एकदम घटा दिया है, अब कोई प्रीमियम नहीं है ऑप्शन के अंदर। तो जो बड़े प्लेयर्स हैं वो हैवी क्वांटिटी के अंदर आप ऑप्शन बाइंग करते हुए देखने को मिले होंगे और आज काफ़ी बाइंग हुई भी है ऑप्शंस की, ऐसा मुझे देखने को मिल रहा है ट्रेड सेटअप के अंदर। तो यूजुअली मैं चार्ट्स के ऊपर जाकर मैं थोड़ा सा एनालिसिस करता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन कल के लिए मैं स्पेशल आपको एक ऑप्शन चेन एनालिसिस दे रहा हूँ। तो वो क्योंकि चार्ट्स इतने क्लियर नहीं दर्शा रहे जितना ऑप्शन बता रहा है, ट्रेडिंग सेटअप क्लियरली ये बता रहा है कि बिग प्लेयर्स ने बढ़ बढ़ कर ऑप्शन बाइंग की है। अब वो कौन से साइड की की है वो हम एग्जैक्टली पता नहीं लगा सकते, वो हम पता नहीं लगा सकते, लेकिन हाँ ऑप्शन में एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा हुई है, यूजुअल डेज से ज़्यादा आपको ऑप्शन के अंदर एक्टिविटी होती हुई देखने को मिली है। अगर हम बात करें, देखिए आज ऑप्शन चेन के साथ ही एनालिसिस होगी, आज चार्ट पैटर्न के साथ ही होगी, क्योंकि कल जो भी मूव आएगा वो ऑप्शन के ऊपर आएगा, वो चार्ट के ऊपर नहीं आएगा। चार्ट का ब्रेकडाउन ब्रेकआउट फेल भी हो सकता है, लेकिन कल जो ऑप्शन का अनवाइंडिंग होगा, लॉन्ग अनवाइंडिंग होगा या शॉर्ट कवरिंग होगी, वो आपको एक क्लियर मूव देगी। तो सबसे पहले अगर आप देखते हो सत्रह तीन सौ, सत्रह तीन सौ एक ह्यूज रेजिस्टेंस है, फिफ्टी सेवन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट आज ऐड हुए हैं। ये मत देखिए करिए, जब आप ऑप्शन एनालिसिस करते हो काफ़ी लोग ये इसको देखते हैं, मैं इसको इतना वो नहीं कहता हूँ, इसको इतना इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ, इंपॉर्टेंस इसको देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये आज का मूव देख के लोगों ने ऑप्शन को राइट किया है, फिर भले वो कॉल साइड हो या पुट साइड हो। ये आपको दिखाता है कि ओवरऑल कितने ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। हमें ओवरऑल से कोई मतलब नहीं है, ओवरऑल वो किसी ने खोल के रखा होगा, कपी का रखा होगा, उसमें हमको नहीं पता, कोई एक साल पहले भी शायद बाय करके गया होगा ऑप्शन या सेल करके गया होगा, you never know. Option में तो आप एक साल तक का व्यू ले सकते हो, लेकिन हमें वो नहीं चेक करना है, हमें चेक करना है कि आज क्या किया, आज लोगों ने जो फ्रेश एडिशन या सब्ट्रैक्शन जो भी हुआ है उसमें आज क्या हुआ। तो आज 57,000 नए कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं, इसे इग्नोर कर दिया करिए, इसे इतना इंपॉर्टेंस नहीं देता मैं, इंपॉर्टेंस देता हूँ तो मैं इसको देता हूँ। आज 57,000 कॉन्ट्रैक्ट्स नए ऐड हुए हैं, इसका मतलब सत्रह तीन सौ एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। नीचे के बाजू वही अगर मैं बात करूँ तो इसके मुकाबले अगर 57,000 अगर आप देखोगे तो अगर आप इस तीनों को भी मिला दोगे ना, तीनों को भी मिला दोगे ना तो करीब करीब 57,000 कॉन्ट्रैक्ट होता है, सत्रह दो सौ, सत्रह एक सौ पचास और सत्रह एक सौ, यानी एक स्ट्राइक प्राइस तीन स्ट्राइक प्राइस के बराबर की है। तो आप समझ सकते हो कि कॉल राइटिंग कितनी हेवीली हो रही है। आप अगर आप ये देखोगे सत्रह दो सौ पचास, वहाँ पर भी अकेले में पच्चीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं, यहाँ पर तो पच्चीस हज़ार आपको दिखेंगे ही नहीं किधर भी। तो इसका मतलब कि नीचे के बाजू आपको ओपनिंग अभी भी होती हुई देखने को मिल रही है। सत्रह हज़ार पे तो इनफैक्ट उन्नीस सौ कॉन्ट्रैक्ट अनवाइंड हुए हैं। तो ये उन्नीस सौ लोग कौन है, उन्नीस सौ कॉन्ट्रैक्ट्स किसके हैं जो को लग रहा है कि सत्रह हज़ार भी ब्रेक होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो कल जो भी होगा, मैं एक ही चीज़ क्लियरली कह रहा हूँ, कल जो भी होगा बड़ा होगा, अच्छा खासा होगा। You Can not be surprised if market break seventeen thousand on lower side. Video थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन ध्यान दीजिएगा, सत्रह हज़ार नीचे की बाजू और सत्रह पाँच सौ ऊपर की बाजू। यहाँ पर अगर ऊपर जाना मार्केट शुरू करता है, स्पेशली ऊपर जाने का आपको एक अच्छा संकेत मालूम है कैसे मिलेगा? कल आज का जो हाई है ना, डायरेक्ट उसके ऊपर खुलेगा। अगर मार्केट को ऊपर जाना है और अच्छा खासा ऊपर जाना है, अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग करानी है मार्केट को, तो आज का जो हाई है दो सौ साठ, दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी जो भी है, दो सौ पचास के ऊपर खुलेगा सीधा, दो सौ पचास इनफैक्ट तीन सौ के ऊपर खुलेगा और अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग लेके जाएगा, जो मार्केट को इजीली सेवनटीन फाइव हंड्रेड तक लेके जा सकता है। नीचे के बाजू दो सौ ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है, नीचे की बाजू इतना कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है नहीं, इनफैक्ट अनवाइंडिंग हो रही है नीचे की बाजू। तो नीचे की बाजू आप बिल्कुल भी आ, वो मत समझिएगा कि कोई ताजुब की बात है कि कल अगर आपको एक्सपायरी सत्रह एक सौ से लेके सोलह नौ सौ के बीच में होती हुई देखने को मिले, और स्ट्रॉन्ग व्यू है कि सत्रह हज़ार के आसपास ही एक्सपायरी कर देवे, क्योंकि सत्रह हज़ार की कॉल और पुट दोनों ही काफ़ी ज़्यादा लिखी गई है, तो you never know कि सत्रह हज़ार पे ही एक्सपायरी हो जावे। और अगर ऊपर की बाजू होनी शुरू होती है, ऊपर की बाजू मार्केट चलना शुरू होता है, तो आपको एक ही स्ट्राइक प्राइस को देखना है, वो है सत्रह तीन सौ, जिस पे सबसे ज़्यादा राइटिंग हुई है। अगर वहाँ पर अनवाइंडिंग शुरू होती है, फिफ्टी सेवन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट से नीचे जाने कॉन्ट्रैक्ट शुरू होते हैं, तो आपको शार्प शॉर्ट कवरिंग आती हुई देखने को मिलेगी। इनफैक्ट वो सत्रह चार सौ, सत्रह पाँच सौ तक भी जा सकती है अगर अग्रेसिव होती है तो, वरना फिर आपको सत्रह तीन सौ से सत्रह चार सौ के बीच में मार्केट एक्सपायर होता हुआ देखने को मिलेगा। तो कल के लिए व्यू काफ़ी बड़ा गेम हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन के अंदर बाइंग हुई है, अब वो देखना होगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है, कौन राइट होता है कौन रॉन्ग होता है, वो कल लाइव मार्केट में पता चलेगा। और हमारे हम Telegram Channel के ऊपर भी उसको हम लाइव शेयर अपडेट करता रहेंगे। अब बात करें बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी की बात करें तो देखिए बैंक निफ्टी के अंदर भी कॉल राइटिंग तेईस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट, पैंतीस तीन दो सौ, इक्कीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट, तेईस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट, छब्बीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट, मतलब ऊपर की बाजू लोग राइटिंग ज़्यादा कर रहे हैं। इनफैक्ट इन द मनी अट्ठाईस हज़ार नए कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं आज। अगर आप देखो कि पैंतीस हज़ार के ऊपर, जबकि पैंतीस हज़ार के ऊपर मार्केट क्लोज हुआ है, फिर भी अट्ठाईस हज़ार नए कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं। और नीचे की बाजू अगर हम बात करें तो तेरह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट ही ऐड हुए हैं। तो इसका मतलब ऊपर के बाजू काफ़ी लिमिटेड आपको काम होता हुआ देखने को मिल रहा है। चौंतीस छः सौ पे देखिए अनवाइंडिंग होनी शुरू हो गई है। तो ऑप्शंस के डेटा तो यही बता रहे हैं कि मार्केट थोड़ा सा और एक डिप ले सकता है, एक्सपायरी ऑन नेगेटिव साइड हो सकती है, लेकिन मेन मज़ा तब आएगा, मेन आपको एक्सपायरी का गेम तब देखने को मिलेगा, मेन आपको एक्सपायरी मूव्स तब देखने को मिलेंगे अगर मार्केट ऊपर की बाजू आ जाती है। क्लियरली निफ्टी बैंक निफ्टी देख के एक चीज़ समझ में आ रही है कि जिस लेवल पे आज क्लोज हुए हैं उससे नीचे ही कल आपको एक्सपायरी होती हुई देखने को मिलनी चाहिए।
अगर ऐसा होता है तो ये एक्सपेक्टेड है। क्यों? क्योंकि ऑप्शन चेन ये बता रहा है, चार्ट ये बता रहे हैं, दोनों ये बता रहा है, तो आपकी एक्सपायरी हो गई एक्सपेक्टेड। लेकिन एक्सपायरी कभी भी एक्सपेक्टेड नहीं होती है, बहुत रेयर चांसेस होते हैं। दस में से मैं कहूँगा दो तीन बार एक्सपायरी जैसा आप सोचते हो वैसा होता है, बाकी मेजोरिटी ऑफ टाइम आपको एक्सपायरी के अंदर एक अलग ही गेम देखने को मिलता है। अगर वो हुआ तो वो होगा upper side, upper side is not expected. बड़े प्लेयर्स के through upper side is not expected, lower side expiry expected. अगर ब्रेकआउट होते हैं ऊपर की बाजू निफ्टी BANK NIFTY मूव करना शुरू करता है तो शार्प मूव्स आएंगे और तब आपको एक्चुअल एक्सपायरी गेम समझ में आएगा। उसके अगर नीचे की बाजू होता है तो वो नॉर्मल एक्सपायरी है, चार्ट्स भी वही बता रहे हैं, ऑप्शंस भी वही बता रहे हैं, तो वो सभी को पता था और जैसा सबको पता था वैसा ही हो गया। तो उसमें कोई बहुत मज़ा नहीं आएगा, कोई बहुत पैसे भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि नीचे के बाजू फिर अगर आप सभी को पता है कि लोअर साइड एक्सपायरी होनी है तो फिर लोग नीचे के पुट्स खरीद के बैठ गए होंगे, फिर या तो कॉल राइट करके बैठ गए होंगे। एक्सपायरी का मज़ा ही तब आता है जब लोग फंसते हैं, जब जो आम जनता है वो फंसती है, उसी के लिए तो एक्सपायरी बनाई जाती है कि लोग फंसेंगे तो लोग कमाएंगे ना। अगर लोग गंवाएंगे ही नहीं, अगर सभी को पता है कि ऐसा ही होने वाला है तो सब वैसे ही करेंगे, तो इसका मतलब फिर पैसा काफ़ी कम बनेगा, क्योंकि पैसे काफ़ी सारे लोगों के अंदर डिवाइड होंगे। पैसा सबसे ज़्यादा कब बनेगा बड़े लोगों के लिए? उनके लिए तो तब बनेगा जब मेजॉरिटी ऑफ लोग पैसा गंवाएंगे और कुछ ही लोग पैसा कमाएंगे, तब पैसा बनेगा। तो expiry expectations as per chart as per option is lower side, लेकिन मेन गेम अगर एक्सपायरी गेम करना है तो वो अपर साइड होगा और ऊपर के बाजू एक्सपायरी जाके हो जाएगी। मेरा व्यू अगर मैं बात करूँ तो मुझे अभी तक तो as per option as per chart, अगर मैं, क्योंकि मैं मेजॉरिटी टाइम चार्ट को ज़्यादा फोकस करता हूँ, चार्ट मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मेरे लिए ऑप्शंस इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। As per chart as per options, options भी चलो नीचे के बाजू ही इंडिकेट कर रहे हैं, लेकिन एज पर चार्ट एक बेरिश कैंडल बनी है तो एक्सपायरी भी लोअर साइड पर ही होनी चाहिए। मैं भी मेजॉरिटी टाइम लोअर साइड के ऊपर ही ध्यान दूंगा, लेकिन अगर मुझे लगा कि ऑप्शन में अनवाइंडिंग हो रही है और एक्सपायरी गेम शुरू हो रहा है तो वो मैं आपको Telegram Channel पर अपडेट कर दूंगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।
Money Front लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। यहाँ पर आप ना ही सिर्फ direct mutual funds, regular mutual funds नहीं है जहां पर कमीशन चार्ज होता है, commission free direct mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, इंस्टा कैश म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, corporate FDs, triple A, F triple A rated corporate NPS के अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, अनलिस्टेड शेयर्स आप बाय कर सकते हो, पीएमएस सर्विस अगर आपको अवेल करनी है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस अवेल करनी है तो वो भी अवेल कर सकते हो। फ्री है ऐप पे अकाउंट ओपनिंग, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
Mutual fund investments are subject to market risk. Read all scheme related documents carefully.